अस्राम लेकम मैं हूँ शाहिद राजा मैलोडी विजन स्टूडियस से आज का जो क्यूबेस का लेस्न मैंने डिजाइन किया है वो स्पेशली मेरे कुछ अनलाइन चैनल के सब्सक्राइबर हैं जिनकी रिक्वेस्ट पर मैंने ये लेस्न बनाया है उन में से कुछ ऐसे लोग हैं जो के बहुत अच्छे सिंगर हैं बहुत सुरीले सिंगर्स हैं लेकिन प्रॉब्लम उनका कभी कबार ये आता है कि गाते हुए किसी ना किसी जगा पे वो थोड़ा सा रिदम से आउट हो जाते हैं और उन्हें म्यूजिक का सम दुबारा ढूनने में मुश्किल होती है रिदम पे उनकी पूरी तरह शायद ग्रिप नहीं है तो उनके इस प्रॉब्लम को एजी करने के लिए 100% solution तो शायद नहीं है लेकिन काफी हम तक आपको support मिल जाएगी रिदम को काबू में रखने के लिए और secondly questions थे कुछ ऐसे studio recordists के जिनके पास ऐसे singers आते हैं जो karaoke tracks पे आम तोर से record कराना चाहते हैं लेकिन वो या तो फिर उनके रिदम पे grip कम होती है कभी या फिर कभी ऐसा भी होता है कि रिदम और सारा कुछ ठीक है लेकिन जो बोल है गाने के जो words है lyrics है वो गाते-गाते भूल जाते हैं अगर वो paper अपना सामने रखते हैं या diary सामने रखते हैं तो वो concentration जो है वो divide हो जाती है copy की तरफ, diary की तरफ चली जाती है concentration और performance जो गले की है वो थोड़ी सी down पड़ जाती है ना कमजोर हो जाती है तो इन दोनों problems को थोड़ा सा support करने के लिए मैंने एक tutorial बनाया है और इसमें specially मैंने एक video lyrics karaoke को use किया है जो audio karaoke होते हैं उसके साथ सब आप video lyrics को add कर दें जैसे YouTube पे आपने शायद नोट किया होगा के karaoke tracks अबसलते हैं तो उनके साथ lyrics scroll करते हैं और words highlight होते हैं जहां जहां पे जो word आपको गाना है जो line गानी है जितनी दफा repeat करनी है वो सारा sequence लिखा हुआ words की सुरत में लिखा हुआ आता है और एक different color से वो highlight होते हुए नजर आते हैं जिससे आपको पता चलता है कि कौनसी line को कितनी बार repeat करना है तो यह lesson उन लोगों के लिए भी है जो के diary से या song के words को लिखने से निजात हासिल करना चाहते हैं कि वो उनके पास कोई ऐसी चीज आ जाए लिखा हुआ आ जाए और उनने पता भी चल जाए कि कौनसी line कितनी बार repeat करनी है तो इस चीज को सामने रखते हुए मैंने यह lesson डिजाइन किया है कि आप क्यूबेस के अंदर किस तरह से एक video file को import कर सकते हैं ऐसी video file जिसमें karaoke track का music है और plus उसके साथ lyrics synchronized हुए है इस पूरी file को क्यूबेस में किस तरह से use करके अपना गाना record कर सकते हैं यह आप उस video file को Cubase में ले जाएं, lyrics भी आपके सामने वो चलते हुए नजर आएं secondly आप mic पे जो vocal कर रहे हैं उस karaoke track के साथ वो आपका vocal भी साथ साथ रिकॉर्ड हो साथ साथ आप उस lyrics के monitor को देखते जाएं, उसके मताबिक आप vocal करते जाएं और आपका vocal भी साथ साथ रिकॉर्ड होता जाएं तो इसको cover करने के लिए यह lesson मैंने बनाया है यही technique similarly use होती है किसी भी drama, film या TV commercial की dubbing होती है, dialogue की उसके लिए specially यह technique use होती है तो इस technique से I hope कि आपको काफी सरी नई चीज़े मिलने वाली है अगर आपको मेरी यह video पसंद आए तो मेरे चैनल को subscribe करें, like करें और share करें Okay, सबसे पहले हम Cubase को open करते हैं Cubase 5 पे काम कर रहा हूं मैं और इस वक्त मैं एक ordinary सा headphone और microphone जो उसके साथ connected है वो use कर रहा हूं और अब Cubase के open होता ही आप new project के ओपर click करेंगे और एक empty project create कर लेंगे यहां से आप किसी भी folder को choose कर लें जहां आप अपनी सारी recordings को save करना चाहते हैं Okay को click कर दें और यह देखें हमारे पास एक Cubase का empty project आ गया है अब मैं अपने एक folder में जाता हूं और यहां से एक video file drag and drop करता हूं Cubase के इस empty project में ओके यह आप देख रहें कि जो video file मैंने drag and drop की है Cubase ने automatically इसके दो tracks create कर दी है उपर वाला video track है और नीचे वाला audio track automatically Cubase ने दो tracks हमें दिखा दिये हैं और उपर वाले tracks को आप देख रहे हैं मैं इसको थोड़ा सा zoom करता हूं और इसमें आप देख रहे हैं कि lyrics आपको लिखे हुए नजर आ रहे हैं और यह मेरे एक अपने गाने का karaoke track मैंने बनाया है और इसको मैंने उर्दू में बनाया है आम तोर से कि lyrics को आप देखते हैं YouTube पे किसी भी karaoke track के जो lyrics है वो English, Roman characters में आपको नजर आते हैं लेकिन इसको मैंने थोड़ा सा change करने के लिए इसको मैंने उर्दू में type करके इसका karaoke lyrics बनाया है अब आप इसको play करेंगे और देखेंगे कि यह karaoke track lyrics के साथ Cubase के अंदर किस तरह से play होता है इसको थोड़ा आगे से मैं play करता हूं साथ मैं video के track को double click करके इसका जो monitor है यह monitor मैंने software monitor on कर लिया अब lyrics भी आपको दिखाई देंगे और highlight होते हुए भी नजर आएंगे और साथ साथ audio के track को भी आप सुनेंगे एक जो video lyrics के रहे होके है उसको आप Cubase में आप सुनेंगे इसको मैं play करता हूं थोड़ा आगे से okay मैंने इसको stop किया और अब मैं यह करता हूं कि इस karaoke track के साथ मैं अपना vocal record करना चाहता हूं और उस vocal recording के दुरान मुझे यह सारे lyrics screen पे highlight होते हुए नजर भी आएंगे और साथ साथ मेरा audio vocal भी इस track के साथ साथ record होगा जहां जहां पे मैं जैसे जैसे गाऊंगा उसके लिए मैं एक new track मैं create करता हूं add audio track इस मैं mono select करता हूं मैं vocals के लिए जो हाम तुर से mono ही use होना चाहिए इसको आप ok कर दें यह हमारे पास एक नया track आ गया है इसको हम इसका नाम लिख लेते हैं vocals okay और अब इस vocal की track में मैं अपने दूसरे माइक को connect करके इसका vocal record करूँगा कह रहे हो के साथ और आप देखेंगे कि lyrics किस तरह से साथ साथ चल रहे हैं और देख देखके मैं उसको समझ के उसको इस facility को use करते हुए अपना vocal Cubase में record कर रहा हूँ कर देखके तरह साथ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो इस होसले से बुलंदियों को चुलूं इस होसले से तू फानों को मोडूं जो साथ हो ऐसा तो जिन्दगी आसान है इस होसले से ना मुंकिन भी कर जाओं। इस गाने को सुनते हैं अब के ये रिकोर्डिंग जिस तरह से हमने की है इसको मैं प्ले करता हूं जब में अधास हो जाओं अकेली में जब मुश्किल में थोड़ा आगे से प्ले करके देखते हैं जो साथ हो ऐसा जिन्दगी आसान है बिल्कुल लिरिक्स के साथ साथ मैंने इंजॉय किया और इसे रिकोर्ड किया यहां से सुनते हैं इस होसले से बुलंदिया को छूलू इस होसले से तूफानों को बॉल्कुल ओके तो इस तरह से मैंने क्यूबिस में एक वीडियो फाइल को इंपोर्ट किया और उसके साथ अपना एक ओडियो ट्रैक रिकोर्ड किया जो भी करयो के सिंगर से फो इस तरह से किसी भी वीडियो लेयरिक्स करयो कि की फाइल को क्यूबेस में इस तरह से इंपोर्ट करके अपना वोकल साथ-साथ रिकोर्ड कर सकते हैं और उसके साथ-साथ लेयरिक्स को हालाइट होते हुए n जोई भी कर सकते हैं Thank you very much. See you next time.